हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल super 7 में। जैसा कि हमने पिछले वाले वीडियो में देखा था कि टाइप टू के क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व करना है, तो आज अपन टाइप टू का एक और क्वेश्चन लेते हैं कि सपोज ए किसी काम को करने में छः दिन लेता है, ठीक है, और बी उसी काम को ख़राब करने में, ख़राब करना मतलब माइनस एट डेज है ना, काम को कर रहे हैं तो प्लस और काम को ख़राब कर रहा है तो माइनस, तो माइनस आठ दिन लेता है उस काम को ख़राब करने में। अब हमसे पूछा है कि इस काम को कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है, कितना टाइम लगेगा। तो देखो इसमें एक्चुअल में क्या है, एक चीज़ अपने लिए क्लियर है कि यहाँ से मान लो ये ए सिक्स डेज और बी जो है वो है माइनस एट डेज। इन दोनों का अपन ने एलसीएम लिया, अपने पास एलसीएम आया ट्वेंटी फोर, तो ये फोर वर्क और ये थ्री वर्क, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि एक दिन में ये चार काम कर सकता है और बी जो है वो तीन काम खराब कर सकता है, मतलब माइनस तीन आ गया, ठीक है। अब देखो ये बेसिकली क्वेश्चन एक तरीके से रीजनिंग का क्वेश्चन है। देखो <clears throat> होगा क्या कि जैसे अपन को यहाँ पर दे रखा है, मान लो कि काम ए ने स्टार्ट किया, ए ने काम स्टार्ट किया, ठीक है, ए ने काम जब स्टार्ट किया तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ कि ए ने यदि काम स्टार्ट किया है तो पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, ऐसे करके पहले दिन कौन करेगा, ए करेगा, मतलब चार काम कर देगा, इसकी कैपेबिलिटी है चार काम करने की। दूसरे दिन बी काम को खराब कर देगा, तीसरे दिन फिर ये करेगा, चौथे दिन फिर ये खराब कर देगा। तो फाइनली देखो दो दिन में कुल मिला के काम कितना कर पाए, एक वर्क हो पाया, ठीक है। अगले दो दिन में देखें तो भी कितना काम हो पाया, एक काम हो पाया। इसका मतलब क्या है कि दो दिन मिलाकर एक काम होता है। इसका मतलब क्या, मैं हमें काम कितना करवाना है, ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब देखो दो दिन में कितना काम हो रहा है, एक वर्क हो रहा है, दो दिन में एक काम कर पा रहे हैं। अब देखो यहां से मुझे क्या करवाना है बेसिकली इनको कि ये ट्वेंटी फोर वर्क कंप्लीट कर दे। तो यहां से मैं लिख सकता हूं कि भाई दो दिन में एक काम हो रहा है तो एक वर्क यदि ऐसे के ऐसे बीस बार हो तो कितना हो जाएगा अपना, बीस वर्क कंप्लीट हो जाएगा। बीस वर्क कंप्लीट हो जाएगा तब तक कितने दिन हो चुके होंगे, बीस दिन, बीस वर्क कंप्लीट हो जाएगा तब तक अपने पास फोर्टी डेज आ चुके होंगे। क्यों? क्योंकि देखो दो दिन में मिला के एक काम हो रहा है, ये जो एक काम है ये दो दिन का मिला के काम है, तो यहाँ से फोर्टी डेज हो गए। फोर्टी डेज में कितना काम हो गया, ट्वेंटी वर्क कंप्लीट हो गया। अब देखो जिसका यहाँ पर नंबर आया, ठीक है, ओड पे जिसका यहाँ नंबर आया, तो यहाँ से मैं यदि फोर्टी वन बोलूँ तो फोर्टी वन जो दिन है, इस दिन किसका नंबर आएगा? फिर ए का नंबर आएगा। और ए में कैपेबिलिटी कितनी है? चार काम करने की, ठीक है? तो ये चार काम जैसे ही होगा तो बीस तो पहले से हो रखा है, चार ये हो जाएगा तो चौबीस वर्क कंप्लीट हो जाएगा। इसका मतलब इकतालीसवें दिन, ठीक है, फोर्टी वन जो डे है, उस दिन ये चार काम कंप्लीट कर देगा और यहाँ से बीस वर्क पहले से कंप्लीट है तो चार काम यहाँ से कंप्लीट हो गया तो कितना हो गया? बीस प्लस चार यहाँ से कितना हो गया? ट्वेंटी फोर वर्क अपने पास कंप्लीट हो गए। और टोटल डेज़ कितने लगे? फोर्टी तो ये और एक ये लग गया। तो यहाँ से जो टोटल डेज़ है तो टोटल डेज़ अपने पास कितने आ गए? फोर्टी वन डेज़। तो फोर्टी वन डेज़ में ये काम हो जाएगा। ऐसा नहीं है फिर आप आगे और करते जाए कि और ये काम बिगाड़ेगा, नहीं, ये काम कंप्लीट हो चुका है, इसके बाद में हम बात नहीं करेंगे कि बी कितना काम बिगाड़ रहा है। देखो मैं क्यों कह रहा था कि ये एक रीजनिंग का ही क्वेश्चन है, मैं इसलिए कह रहा था ये रीजनिंग का क्वेश्चन है क्योंकि देखो सपोज करो एक पोल है, ठीक है, इस पर एक बंदर, ये मान लो पोल की लंबाई है बारह मीटर, ठीक है, एक बंदर चार मीटर चढ़ता है और तीन मीटर फिसल जाता है, चार मीटर चढ़ता है और तीन मीटर फिसल जाता है। अब देखो <clears throat> चार मीटर चढ़ेगा, तीन मीटर फिसल जाएगा, तो ओवरऑल वो कितना हो पा रहा है उसके पास, एक ही मीटर चढ़ पा रहा है, और ये इसका एक दिन का काम है, ठीक है, एक दिन में इतना कर पाता है वो। तो क्या हो रहा है बेसिकली चार मीटर चढ़ पा रहा है और तीन मीटर फिर फिसल जा रहा है, तो फाइनली चढ़ा कितना, वो एक मीटर चढ़ा। तो ऐसे करके वो कितनी बार कर पाएगा, ऐसे करके यदि वो आठ बार चला जाए, है ना, आठ बार चला जाए तो आठ दिन में, आठ दिन में कितना चढ़ जाएगा वो, हम कह सकते हैं कि आठ मीटर चढ़ जाएगा। आठवें, आठ मीटर चढ़ जाएगा आठ दिन में, नौवें दिन क्या होगा कि वो चार मीटर चढ़ जाएगा। चार मीटर चढ़ते ही वो कहाँ पहुँच जाएगा, टॉप पे पहुँच जाएगा। तो इसका मतलब चार मीटर चढ़ते ही वो टॉप पे पहुँच जाएगा, तो फिसलने का अब काम है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि काम कंप्लीट हो गया। काम क्या था, यहाँ पर चढ़ना, ठीक है। तो चार मीटर ये प्लस चार मीटर लास्ट वाले दिन जैसे ही चढ़ा वो, ठीक है, तो बारह मीटर कंप्लीट हो गए। इसका मतलब उस बंदर को इस खंबे पे पहुँचने में कितना टाइम लगा, आठ प्लस एक नौ दिन। नौ दिन में वो बंदर इस खंबे पे पहुँच जाएगा। सेम इसी तरीके का क्वेश्चन ये है कि चार काम ए करता है और तीन काम बी बिगाड़ देता है, तो ओवरऑल दो दिन में कुल मिला के काम कितना हो पा रहा है, एक काम हो पा रहा है, एक काम हो पा रहा है दो दिन में। तो इसका मतलब बीस दिन लग जाएँगे उनको चालीस काम करवाने में, ठीक है, सॉरी चालीस दिन लग जाएँगे उनको चालीस काम करवाने में, क्योंकि दो दिन में एक काम कर पा रहा है तो ऐसे अपन को कितना काम करवाना है उनसे, बीस काम करवाना है। जब बीस काम अपन को करवाना है, ठीक है, बीस काम जब अपन करवाना तो कितने दिन लगेंगे, चालीस दिन। और इकतालीसवें दिन फिर एक काम पे लग जाएगा, क्योंकि ए ने स्टार्ट किया था, तो पहले दिन जब ए था तो फोर्टी वन जो डे है उस दिन भी क्या होगा, वो ए ही आएगा, और ए जैसे आएगा तब तक यहाँ चालीसवें दिन में क्या हो पा रहा है कि बीस काम खत्म हो पा रहे हैं, तो इकतालीसवें दिन चार काम जब ये कर लेगा तो चौबीस काम कितने हो जाएँगे? कंप्लीट हो जाएँगे। जैसे चौबीस वर्क कंप्लीट हो जाएगा, तब हम कह सकते हैं कि अपना काम कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं टाइप टू में। अब हम आगे बढ़ के कुछ टाइप थ्री के क्वेश्चंस देखते हैं। तो नेक्स्ट टाइप है अपने पास टाइप थ्री। तो तीसरा टाइप है अपने पास टाइप थ्री क्या है? टाइप थ्री में अपने पास है कि सपोज़ ए प्लस बी मिलकर किसी काम को चौदह दिन में कर सकते हैं, ठीक है? ए और दोनों मिलकर यदि काम करें तो चौदह दिन में ये काम खत्म कर सकते हैं। ए दो दिन काम करता है और बी दस दिन काम करता है, ठीक है? ए दो दिन काम करता है और बी दस दिन काम करता है तो ये दोनों मिलाकर, मिलकर ये इतना टाइम जब देंगे इस काम को तो आधा वर्क कंप्लीट हो जाएगा, हाफ़ ऑफ़ द वर्क जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है? अब अपन से पूछा यह है कि यदि बी अकेला बी अकेला काम करे तो ये इस काम को अकेला कितने दिन में पूरा कर देगा, ठीक है? कितने दिन लगेंगे इसको इस काम को पूरा करने में? तो देखो, सबसे पहला काम अपन को क्या करना है कि ए प्लस बी कितना है अपने पास? फोर्टीन डेज। तो ए प्लस बी अपने पास फोर्टीन डेज है तो इसी फोर्टीन के मल्टीपल में कुछ भी वर्क मान लो, ठीक है? चलो मैं ट्वेंटी एट वर्क मान लेता हूँ, आप ज़्यादा भी मान सकते हैं, फोर्टी टू मान लो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है? तो ए प्लस बी चौदह दिन में ये काम को कंप्लीट सॉरी कंप्लीट कर सकते हैं। और काम कितना टाइम देते हैं ये काम को? ये दो दिन देता है, ये दस दिन देता है, तब half of the work complete हो जाता है। तो अब देखो, अपन को क्या करना है कि बी के द्वारा यदि बी अकेला काम करे तो उसको कितना टाइम लगेगा। तो देखो, <clears throat> अब दो दिन काम इसने किया, दस दिन इसने किया, तो एटलीस्ट दोनों ने मिलकर दो दिन तो काम किया, ठीक है? दो दिन इन दोनों ने मिलकर काम किया। दो दिन जब इन्होंने मिलकर काम किया तो यहाँ से चौदह दिन में ये कंप्लीट कर सकते हैं। और काम कितना है इतना, इसका मतलब पर डे दोनों मिलकर कितना काम करते हैं, दो काम करते हैं, ठीक है? तो दो दिन में इन दोनों ने मिलकर कितना काम कर लिया, two into two, four work इन दोनों ने दो दिन में मिलकर खत्म कर लिया। अब देखो क्वेश्चन में ये दे रखा है आपको कि आधा काम कंप्लीट करते हैं, ये जब दो दिन देता है, ये जब दस दिन देता है तो आधा काम कंप्लीट होता है, ठीक है? अब देखो दो दिन में इन्होंने चार काम तो कर लिया, टोटल काम कितना है अट्ठाईस, और आधा काम कितना हो जाएगा चौदह। चौदह काम कंप्लीट कर देते हैं ये दोनों मिलकर, जब ये दो दिन काम करता है और ये दस दिन काम करता है, तो चार काम इन्होंने कंप्लीट कर लिए दो दिन में, बचे कितने, बचे सिर्फ इसके आठ दिन, ठीक है? तो आठ दिन इसके बचे, आठ दिन में से क्या हो रहा है कि चौदह में से चार काम कंप्लीट हो गया तो काम कितना करना है? दस वर्क ही करना है इसको। तो एक डे का, वन डे का इसका वर्क कितना है? दस बटे आठ। तो कितना हो जाएगा? पाँच बटे चार। तो इसकी कैपेबिलिटी कितनी है कि एक दिन में ये क्या कर देता है? पाँच बटे चार काम कंप्लीट कर देता है। अपन को काम कितना करवाना है इनसे? इससे काम करवाना है टोटल अट्ठाईस वर्क, ठीक है? अब टोटल अट्ठाईस वर्क जब अपन को इससे करवाना है तो बी को जो टाइम लगेगा वो पाँच बटे चार वर्क करता है एक दिन में तो अट्ठाईस काम को यदि इससे कंप्लीट करवाना है तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि ये कितना हो जाएगा? पैंतीस दिन लगेंगे इसको ये काम कंप्लीट करने में, ठीक है? तो पाँच बटा चार इसकी एक दिन की कैपेबिलिटी है, या यूँ कह लो, सॉरी यहाँ से थोड़ा सा वापस से देखना कि ये क्या करता है, एक दिन का काम इसका पाँच बटा चार है तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि वन वर्क इक्वल टू कितना हो गया, फोर बाई फाइव डेज, ठीक है। और अब बी के द्वारा अपन को कराना क्या बेसिकली एक वर्क को कंप्लीट करने में बी कितना टाइम लेता है, चार बटे पाँच दिन, ठीक है। तो बी को जब अपन को चार बटे पाँच दिन लेता है एक काम करने में, तो अपन को काम कितना करवाना है इससे, अट्ठाईस। तो यहाँ से इसको आप जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा आपके पास eighty plus thirty two by five, तो यहाँ से हो जाएगा आपके पास one one two by five days. इतना टाइम लगेगा ए को काम करने में। यदि आपसे बी के बारे में पूछ ले कुछ, तो बी के लिए अपन क्या लिख देंगे, बी की कैपेबिलिटी क्या आ जाएगी, बी की कैपेबिलिटी सिंपल सी है कि जब आपके पास एक दिन में ये इतना काम कर लेता है, दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं, इतना काम करते हैं, तो बचा हुआ काम जो यहाँ से होगा कि एक की कैपेबिलिटी क्या आ जाएगी, दो माइनस पाँच बटा चार। तो दो माइनस पाँच बटा चार जब मैं करूँगा तो तीन बटा चार वर्क इसकी क्या आ जाएगी, कैपेबिलिटी आ जाएगी। तो सेम कॉन्सेप्ट अपन उसके लिए लगा देंगे। तो बेसिकली किया क्या है अपन ने, अपन को क्वेश्चन ये दे रखा था कि ए प्लस बी मिलकर किसी काम को चौदह दिन में करते हैं, ए दो दिन काम करता है और जब बी दस दिन काम करता है तो आधा काम खत्म हो जाता है। अब अपन को ये पता करना है कि बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। तो हमने क्या लिया कि चौदह जो है इसका जस्ट मल्टीपल ले लिया कि इतना काम होगा कुछ, है ना, आप फोर्टी टू भी ले सकते हो। तो यहाँ से अपन को ट्वेंटी एट आ गए। अब ए प्लस बी मिलकर दो दिन काम करते हैं तो two into two four work तो ये दो दिन में कंप्लीट कर देंगे। अब देखो बचा हुआ काम कितना है आपके पास, इसका आधा कराना था अपन को, चौदह, चार हो गया, दस बचा, तो आठ दिन में ही करना पड़ेगा इसको। तो इसकी कैपेबिलिटी कितनी आ गई, पाँच बटा चार काम पर डे करेगा। तो एक वर्क करने में कितना टाइम लेगा, चार बटे पाँच दिन, अट्ठाईस काम करवाना है क्योंकि कंप्लीट वर्क कराना है तो इतने दिन लेगा ये, ठीक है। ये है आपके पास टाइप थ्री का क्वेश्चन। तो इस तरीके से आपको टाइप थ्री के क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन कुछ और देखेंगे टाइप थ्री के क्वेश्चन, फिर अपन टाइप फोर शुरू करेंगे। तब तक के लिए thank you so much. Channel को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you so much.